क्या शोय वक्तर को सता रहा है इस भारत ये बॉलर का डर हेलो फ्रेंस मैं हूँ सुनीता और आप देखने डिनपी स्पोर्ट्स IPL सीजन 15 में भारत की उम्रान मलिक ने जस तरह से रफतार पकड़ी है उसे देखते हुए विश्व क्रिकेट के दिगज उनकी तारीफों के पूल बाढ़ रहे है लेकिन इसी बीच सरहत पार रावल पिंडी एक्सक्रेस के नाम से मश्मूर शोय वक्तर को भारत के स्पीड बॉलर का डर सता रहा है आखिर शोय वक्तर को ये डर खूल सता रहा है इसके पीछे की बज़े भी जान लेते हैं दरसर विश्व क्रिकेट बेस सबसे तेज गेन डालने का रिकॉर्ड शोय वक्तर के नाम है और अब शोय वक्तर को डर है कि कहीं उम्रान मलिक उनका ये रिकॉर्ड न तोर दे अब इसे लेकर शोय वक्तर ने खुद क्या कहा है आईए जान लेते हैं सरहत पार बैठे पाकिस्तानी स्पीड स्टार शोय वक्तर भारत के उभरते हुए एक सितारे से डर गए है उम्रान मलिक वरतमान में सबसे 30 गेंड डानने वाले भारतिये बॉलर है उम्रान मलिक ने अपने रफतार से विशु क्रिकेट के दिगजू का ध्यान अपनी होगी जा है आईए 2022 में इस समय उम्रान मलिक बहतरीन प्रदर्शन कर रहे हैं इसी बीच शोय वक्तर ने भी स्पीड स्टार को लेकर बड़ा बयान दिया है शोय वक्तर को अपना ही रिकार्ड तूटने का डर सता रहा है क्योंकि इस वक्त विशु क्रिकेट में सबसे तेज गेंड डानने का रिकार्ड शोय वक्तर के ही नाम है शौयबकतर ने क्रिकेट इतहास کی सबसे तेज गेंद 161.3 किलोमेटर पति गंटे की रफतार से डाली है तो ही उम्रान मल commands ने IPL 2022 में दूसरी सबसे तेज गेंद डाली है जिसके स्पीड रही है 157 किलोमेटर पति गंटे IPL अतहास में पहली सबसे तेज गेंड डालने का रिकार्ड शॉन टेट के नाम जिन्होंने 157.7 किलोमेटर पती घंटे के रफ़तार से ये गेंड डाली गी अब शॉन टेट और उम्रान मलिक की बॉलिंग स्पीड के अंतर की अगर बात करें तो ये मात्र पॉइंट साथ का है नहीं शॉय बक्तर उम्रान मलिक की स्पीड के अंतर की अगर बात करें तो ये 4.3 किलोमेटर पती घंटे का है यानि कि उम्रान मलक विश्व रिकॉर्ड को तूरने से मात्र 4.3 किलोमेटर पती घंटे की दूरी पर है उम्रान मलक युवा है जो सहर का जूश और जूश और जूनूर अपने खेल को लेकर एक खिलाडी में तिखता है वो सब हमें उम्रान मलक में देखने को उमल रहा है अगर उम्रान मलक अपनी लैक उबर करार रखते हुए इसी तरह से गेंद बाजी करते रहे तो वो दिन दूर नहीं जब भारत का ये युवा विश्व का स्पीड स्टार कहलाएगा इसी बीच जब शोय वक्तर से ये स्वाल किया गया कि उम्रान मलक के पास वो स्पीड है जो आगके रिकार्ड को जब भी तोर सकती है इस पर शोय वक्तर ने एक बार तो कहा कि मुझे खुशी होगी अगर उम्रान मलक मेरा रिकार्ड तोरता है यहां तक तो ठीक है लेकिन इसके बाद जो शोय वक्तर ने कहा उसके चर्चाएं चारों तरफ हो रही है शोय वक्तर ने दरसल आगे कहा कि मुझे खुशी होगी कि उम्रान मलिक मेरा रिकार्ड डूटता है पर हाँ वो अपनी हड्डियां नहीं तोड़ना चाहेगा अब इसका तो सीधा सा मतलब यही है कि शोय वक्तर एक तरफ तो खुशी जाहर कर रहे हैं और दूसरी तरफ यह कह कर मानो उम्रान मलिक को डराना चाह रहे हैं कि ऐसा करने में आपकी हड्डियां हिट उचाएगे अब उम्रान मलिक शोय बक्तर का रिकॉर्ड कब तो होते हैं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन शोय बक्तर के इस बयान को लेकर आपका क्या कहना है आप हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा इसके अलबा स्पोर्ट से जूँ हुई बागी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें टियान पी स्पोर्ट